हलो दोस्तों आप देखरें टीज भारत मैं हूँ सुनु कुमार दोस्तों आज मैं आपके लेकर आगया हूँ एक इंट्रेस्टिंग वीडियो मैंने बहुत पहले आपको एक वीडियो बनाएके दिया था जो कि चैनल किस तरह से फेरिफाई करते हैं उसके बारे में मैंने मु वाइल पर ही बताऊंगा तो इस वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि आप अपने यूटूब चैनल को किस तरह से फेरिफाई करें अगर आप अपने यूटूब चैनल को फेरिफाई करते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा दखें अगर आप इस वीडियो को से अपने चनल को verify करते हैं ओभी 2020 में तो चलिए दोस्तों वीडियो का start करते हैं start करने से पहले बता दूँ कि अगर आप हमारी चनल पर नहीं है तो हमारी चनल को subscribe करते हैं बेले कर जोड़ दवादे कि किसी तरह के वीडियो में हमेसा आपके लेकर आते रहता हूं तो चलिए दोस्तों वीडियो का start करते हैं तो चलिए से पहले अपने mobile के chrome browser को open कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारा chrome browser open हो चुका है अब हमें यहाँ पर search करना है youtube.com जैसे ही मैं यहाँ पर youtube.com search करूँगा तो देखिए हमारे सामने youtube.com खुल चुका है तो आपको क्या करना है कि आप देख रहोंगे इस space में सबसे उपर में right corner में आपको यहाँ पर three dotted दिख रहा होगा इस three dotted पर मैं click करता हूँ जैसा ही हम इस three dotted पर click करते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको desktop site पर जाने का option देखने को मिल जाता है ब्राउजर है वो desktop में open हो जागा तो उपर आप right corner में देख रहा होंगे जहां पर हमारा चैनल का लोगो दिखा रहा है अगर वहाँ पर आपका logging पहले से नहीं होगा तो आपको signing करने के लिए बोलेगा तो वहाँ पर आपको signing कर लेना है उसी email और password से जिस पर आपका channel है तो मैंने यहाँ पहले से signing कर रखा इसलिए मेरे आपको यहाँ पर हमारा picture दिखा रहा है तो हमें क्या करना है कि इस logo पर हमें click करना है तो जैसे ही हम अपने logo पर click करेंगे तो हमारे समने एक drop down menu आ जागा जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो अगर आपने जिस email id से logging किया है अगर उसी पर आपका channel है और उसी में आप चाहते हैं कि अपने account को verify करना तो आप simple यहाँ पर आपको tube studio पर आपको click कर देना होगा लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कोई दूसरा channel को यहाँ पर आप लाना चाहते हैं जो आपके मुआल में पहले से logging है तो उसके लिए आप देख रहे होंगे यहाँ पर switch account का एक option देखने को मिल जाता है switch account पर मैं यहाँ पर click करता हूँ जैसे ही मैं switch account पर click करूँगा तो मेरे mobile में जितने भी email id logging है सारा आप यहाँ पर आजाएगा और जितने भी channel logging है और सारा channel भी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे तो अभी मैं जो इसको verify करने वाला हूँ और आप देख रहे होंगे यह पहले हमारा picture आ रहा था वह अब computer education का जो logo है वह उहाँ पर आ रहा है तो आप में क्या करना है कि यहाँ पर click करना है इसके logo पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें तिसरे option देखने को मिल जाएगा YouTube Studio हमें simple YouTube Studio पर click कर देना है जैसे हम YouTube Studio पर click करेंगे तो आप देख रहा होंगे हमारे सामने यहाँ पर dashboard open हो जाएगा computer education channel का तो इसी तरह से आपका भी channel का यहाँ पर dashboard open हो जाएगा तो अब आपको simply क्या करना है कि आप नीचे की तरफ देख रहे होंगे यहाँ पर आपको दो बटन देखने को मिल जाता है एक तो आपको message feedback करने का और उसको आपको aking setting का button दिखने को मिल जाता है सबसे लास्ट में अगर हम जूम करके आपको दिखाने को मिर रहा होगा सबसे लाश्ट में आप order में देख रहे हो गए हैं और यहाँ पे face feedback का button देखने को मिल जाता है तो हमें क्या करना है हमें simple setting button पर click करते ने है जैसे हम setting button पर click करेंगे तो हमारे सामने एक pop up window जो जाएगा जो की setting का होगा जैसा कि आप देख रहे होगा यहां से आप अपने channel की पूरी setting कर सकते हैं तो आप हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें channel पर click करना होगा जैसे हम channel पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको basic information डालने होते है channel के बारे में वो तो मैंने पहले ही अपने tutorial में आपको बता रखा है अगर उस अब आप ही तक आपने नहीं देखा है तो आप जाके उसको देख सकते हैं उसके बाद यहां पे advanced setting भी मैंने करने के लिए बता दिया है उसके बाद branding भी मैंने बता दिया कि अगर आपका वीडियो चलेगा तो आप देखते होंगे नीचे कोना में आपको logo दिखाता है तो इस तरह से branding होता है अपने चरल के इसको किस तरह से लगाते हैं उसके लिए भ प्रण को आपको एतने सारे features देखने को मिलगाते हैं जो की जैसे ही आप चैनल बनाते हैं आपको default features देखने को मिल जाता है जैसे की वीडियो अपलोड कर सकते हैं प्ले required form verification अगर आप अपने चैनल पर form verification करते हैं तो यह सारा features आपको और देखने को extra मिल जाता है इसके अंदर कौन-कौन से features आते हैं उसके लिए हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा देखिए यहाँ पर बता सकते अगर आपने चैनल में कर सकते अपने चैनल नहीं किया तो आप कस्टम ठमनेल लगाना है तो आपको चैनल को verify करा नहीं होगा उसके बाद देख रहा होंगे live streaming बीना फेरिफीकेशन कर लाइव streaming नहीं कर सकते अपने channel पे उसके बाद सबसे last में आप देख रहा होगा यहाँ पे आपको ID claim का option देखने को मिल जाता है यह भी आपको तभी मिलेगा जब आपका channel verify होगा उसके right side आप देख रहा होगा यहाँ पे आपको requirement पर यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो आपको default features था रहा हो तो आपको मिल गया यहां पर green sign आपको दिखा रहा होगा और दूसरा नीचे आप देखना होगा यहाँ वेरिफाइफtoi नमबर से यहां पर आपको एक blue color का button दिख रहा होगा verify phone number तो आपको क्या करना है यहां से आपको एक phone number से इस channel को verify कर देना है तो उसके लिए क्या करना है कि इस button पर मैं click करता हूँ जैसे ही इस button पर मैं click करूँगा तो देखिए हमसे फिर से पुछा जाएगा कि क्या आप इसको chrome में open करना चाहते हैं या YouTube पर open करना चाहते हैं तो मैं इसे chrome में open करूँगा क्योंकि अगर YouTube channel पर करूँगा तो वहां से verify नहीं हो पाएगा तो मैंने इसको फिर से chrome में open कर लिया अब हम से यहां पर पुछा जाता है कि आप अपने country को choose किजिए तो मेरा India पहले से यहां पर choose है वाइल इंटर कर दिया है अब इंटर करने के बाद क्या करना होगा कि नीचे की तरफ आप देख रहा होगे यहां पर आपको submit का button देखने को मिल जाता है इस submit button पर हमें click करना है जैसे ही मैं इस submit button पर click करूँगा तो देखिए आपके सामने एक windows open हो जाएगा जिसमें आपको पुछा जा रहा है कि जो आपको verification code भेजा गया है वो आप यहां पर enter करें तो देखिए verification pin यहां पर आ चुका है हमारा message में जैसा कि आप देख रहा होंगे इसमें हमारा verification number है 491939 तो यहां पर हमें डाल देना है 491939 तो देखिए यहां पर मैंने डाल दिया 491939 एक वाइफिर से verify कर लेता हूँ 491939 यस सही है अब मैंने इसको डालने के बाद submit पर click कर देता हूँ तो जैसे ही मैं submit पर click करूँगा तो देखिए यहां पर लिखा हूँ आ जाता है verified, congratulations your YouTube channel is now verified तो इसी तरह से हम अपने चैनल को verify करते हैं अब मैं आपको back करके दिखा देता हूँ कि जो हमारा वहां पर features जो जो दिखा रहा था वो अब आ रहा है या नहीं आप देखिए यहां पर हमारा डवल टिक हो चुका है तो इसी तरह से हम अपने YouTube चैनल को verify करते हैं और यह verify करना काफी जुरूरी है अगर आप verify नहीं करेंगे तो आपको बहुत सारे features देखने को नहीं मिलेगा तो आपको अगर हर features चाहिए, तो आपको चैनल को verify करना ही होगा, पर एक बात का आप ध्यान रखे, जब ही आप verify करने जाए, तो आप new number के साथ verify करें, कभी कभी problem आ जाती है, अगर आप number डालते हैं, तो यहाँ पे कुछ error बगेरा भी आ जाते हैं, मुझे बहुत सारे comments मिले पिछले वाले वीडियो में, तो उस तरह से अगर आप बचना चाहते हैं, तो आप एक नया number का उच्च करें, जैसकि मेरे case में कोई problem नहीं है, जैसा कि आपने देखा, सारा चीजा स्मूथली हो गया, मैं simple डाला और मेरा चैनल verify हो गया, जैसा कि आपने देखा, तो इसी त किस तरह से अपने चैनल को verify करते हैं, तो आज के लिए बस इतना ही इसी तरह के वीडियो दखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर दे, बेल आइक के जोड़ दवादे, क्योंकि इसी तरह के वीडियो में हमेसे आप के लेकर आते रहता हूं, और मैं आपको बदातूं कि अभ कर दो दूम है, जब आ हो धज में हमारे चesianप रहता है तरह के वीडियो में हमारे तरह के वीडियो कर दोद टो, भी ए हमांशने के रोमारे प्क्राप हमारे भा कर द vendo रहता है, क्योंशने क्यों अजियों जब है, आ. झाल झाल